हेलो व्यूअर्स, AutoCAD की इस वीडियो में मैं आपके साथ तीन ऐड इन्स शेयर करूंगा। ये तीनों AutoCAD के ऐड इन्स हैं। इनमें जो फर्स्ट है उसकी मदद से हम यूनिट्स जो हैं वो कन्वर्ट करेंगे कि आपके पास कोई भी यूनिट है, एरिया, लेंथ, वॉल्यूम, टेम्परेचर, किसी भी टाइप का यूनिट को आपने चेंज करना है तो आप उस ऐड इन की मदद से कर सकते हैं। दूसरा जो हमारा ऐड इन है, अगर आपने अपने ड्राइंग में से किसी भी ऑब्जेक्ट के multiple offset करने हैं तो वो आप इस ऐड इन की मदद से कर सकते हैं। और तीसरा है कि अगर आपने अपने ड्राइंग में मौजूद ऑब्जेक्ट्स की Total length find करनी है तो उसके लिए आपको थर्ड जो ऐड इन है वो यूज़ करेंगे। ये तीनों ऐड इन्स इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर सकते हैं। इंस्टॉल करने के बाद जब आप कैड ओपन करेंगे, ऐड इन्स के ऑप्शन में जाएं, ये हमारा सबसे फर्स्ट है कन्वर्ट यूनिट्स। अगर मैं इसके ऊपर क्लिक करता हूँ, ये देखें एक विंडो बॉक्स हमारे पास ओपन हो जाएगा। इसमें ये बॉक्स है जिसमें हम कौन करेंगे। इसमें सबसे पहले है कन्वर्ट, कि आपने किस चीज़ को कन्वर्ट करना है। देखें बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे टेम्परेचर है तो मुझे लेंथ कन्वर्ट करनी है। देखें मैं यहाँ से लेंथ का एंगल ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद है यूनिट, कि आपके पास जो अवेलेबल यूनिट है वो कौन सा है। ये मीटर पे है तो मैं इसे मीटर पे ही रख रहा हूँ। कन्वर्ट जो हमें करना है उसको फुट में करना है, तो मैं यहाँ से ये देखें 2, अब यहाँ से जिस सिस्टम ने हमने कन्वर्ट करना है वो सेलेक्ट करेंगे। तो मैं यहाँ से जाके ये फुट का ऑप्शन है, यहाँ से मैंने फुट का ऑप्शन सेलेक्ट किया है। अब यहाँ पे हम अपने यूनिट की जो हमारा लेंथ है उसकी वैल्यू ऐड करेंगे। देखें अगर यहाँ पे मैं 1 लिखता हूँ, देखें जैसे मैंने वहाँ पे टाइप किया, बिना इंटर किए बिना क्लिक किए ये हमारे पास फुट में जो इसका कन्वर्शन है वो शो हो रहा है। अगर उसको मैं चेंज करता हूँ, मैंने 10 कर दिया है, ये देखिए ये डायमेंशन जो है यहाँ पे कन्वर्शन जो है वो भी अपडेट हो गई है। इसी तरह अगर मैं यहाँ से जाके एरिया सेलेक्ट करता हूँ, अगेन जो आपके यूनिट्स अवेलेबल हैं, अब अगर इसे मैं यहाँ से फुट में कर देता हूँ, देखिए इसे मैंने स्क्वायर फीट में कर दिया है और जो कन्वर्शन है वो हमें स्क्वायर मीटर में चाहिए। अगर मैं यहाँ पे टाइप करता हूँ, देखिए मैंने 100 टाइप किया है, 100 स्क्वायर फीट हमारा 9.290 स्क्वायर मीटर में जो है वो बनेगा। इसी तरह जो भी चीज़ आपने कन्वर्ट करनी हो वो आप यहाँ से सेलेक्ट करेंगे। अपना जो यूनिट अवेलेबल है वो यहाँ से सेलेक्ट करें, जिस यूनिट में कन्वर्ट करना है यहाँ पे वो सेलेक्ट करें। यहाँ पे आप अपनी ओरिजिनल वैल्यू टाइप करेंगे, यहाँ पे आपका रिजल्ट जो है वो डिस्प्ले होगा।
सेकंड हमारे पास है कि अगर हमारे पास ड्राइंग में कोई ऑब्जेक्ट है जिसको हमने मल्टीपल ऑफसेट्स करने हैं, जैसे ये मेरे पास एक सर्कल है तो मैंने इसको offset करना है। पहला offset मुझे 1 मीटर पे चाहिए, फिर 2 मीटर, फिर 3 मीटर, आपका कोई भी डिस्टेंस जो है वो हो सकता है। तो ये एड इन है हमारा multiple offset, इसको क्लिक करेंगे, ये देखें इसका एक डायलॉग बॉक्स हमारे सामने आ जाएगा। इसमें ये ऊपर आपका हिस्ट्री आइकन है, ये देखें इससे पहले मैंने कुछ जो offset हैं वो किए थे, तो जो भी वैल्यू मैं यहाँ पे लिखता रहा हूँ वो मेरी यहाँ पे हिस्ट्री में डिस्प्ले हो रही है। ये जो वाइट कलर का बॉक्स है इसमें हम अपने रिक्वायर्ड डिस्टेंस लिखेंगे। तो मुझे फर्स्ट offset चाहिए 1 मीटर के, उसके बाद इंटर, सेकंड मुझे चाहिए 3 मीटर पे। ये जो 3 मीटर है ये इस 1 के बाद 3 मीटर होगा। अगर आपको अपने बेस जो ऑब्जेक्ट है उससे चाहिए, यानी मुझे फर्स्ट तो 1 मीटर चाहिए, अब सेकंड मुझे अपने इसी सर्कल से 3 मीटर पे चाहिए, तो मैं यहाँ से 2 लिखूंगा, तो 2 + 1 3 मीटर। अब नेक्स्ट मुझे इसी सर्कल से 5 मीटर पे चाहिए, तो ये देखें 2 + 1 3 इंटर, और यहाँ पे मैंने 2 लिख दिया है। अब मेरा जो थर्ड offset है वो 5 मीटर पे बनेगा इस ऑब्जेक्ट से। यहाँ से आप अपनी लेयर सेलेक्ट कर सकते हैं, अगर आपने कोई लेयर बनाई हुई है, या अगर आपको करंट लेयर यूज करनी है तो आप करंट लेयर भी यूज कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ से आता है ऑल। अगर मैं ये ऑल पे क्लिक करता हूँ तो ये सारे के सारे ऑब्जेक्ट जो है वो offset हो जाएंगे। देखें अगर मैं इस पे क्लिक करता हूँ, देखिए सारे के सारे ऑब्जेक्ट्स जो हैं वो offset हो गए हैं। लेकिन अगर आपने किसी सिंगल ऑब्जेक्ट को करना है, देखें ये लास्ट में ऑब्जेक्ट है, ऑब्जेक्ट का ऑप्शन है, मैं इस पर क्लिक करता हूँ। अब जैसे ही मैंने सर्कल को क्लिक किया है, देखें अगर मैं कर्सर सर्कल के अंदर लेके आ रहा हूँ, offset सर्कल के अंदर की तरफ हो रहा है, लेकिन अगर मैं कर्सर को बाहर लेके जा रहा हूँ तो offset जो है वो बाहर की तरफ हो रहे हैं। तो जिस भी साइड में आपको चाहिए आप उस साइड पे क्लिक कर देंगे। ये देखें हमारे offset जो है वो लग गए हैं। अब अगर हम इसको चेक करते हैं, ये देखें फर्स्ट हमारा 1 मीटर पे है। अब सेकंड को अगर हम चेक करते हैं तो ये देखें 3 मीटर है, हमने 1 + 2 किया था, देखिए यहाँ पे इससे ये 2 मीटर है जो कि हमने ये वैल्यू यहाँ पे दी थी। अब ये लास्ट वाले को भी अगर चेक करें, देखिए यहाँ पे ये 2 मीटर है, लेकिन अगर आप इसको यहाँ से हम चेक करेंगे तो ये 5 मीटर है। तो इस तरह जिस भी टाइप का offset आपको चाहिए हो, जैसे देखें अगेन अगर जस्ट मैं इस पे ऑब्जेक्ट पे क्लिक करके मैं ये पॉलीगॉन पे क्लिक करता हूँ, देखिए अगर आप बाहर की साइड पे क्लिक करेंगे तो ये बाहर offset हो जाएगा, अगर अंदर की साइड पे करेंगे तो ये अंदर offset हो जाएगा।
थर्ड ऑप्शन है कि अगर आपके पास ड्राइंग में कुछ डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स हैं और आपको उनकी Total length चाहिए, तो ये हमारा एड इन है Total length. मैं इस पर क्लिक करता हूँ, ये देखें इसका एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा। इसमें चार ऑप्शंस हैं हमारे, लाइंस, पॉली लाइन, सर्कल और आर्क्स। देखिए अभी मैंने जस्ट सर्कल का बॉक्स जो है वो क्लिक किया हुआ है। अगर मैं ये सेलेक्ट ऑब्जेक्ट पे आके क्लिक करता हूँ, देखिए मैंने अपने पूरे ड्राइंग को सेलेक्ट किया है, सारे के सारे ऑब्जेक्ट जो है वो सेलेक्ट हो गए हैं। लेकिन जब मैं इंटर करता हूँ, देखिए यहाँ पे हमको मैसेज आ रहा है कि 0 line, 0 polyline, 0 arcs, 4 circles और ये उसकी टोटल डायमेंशन है। यानी सेलेक्ट हमारे ये दोनों ऑब्जेक्ट भी हो गए थे, लेकिन इनकी लेंथ हमारे पास डिस्प्ले नहीं हुई क्योंकि यहाँ से हमने सिर्फ सर्कल को सेलेक्ट किया हुआ था। अब अगर मैं यहाँ से पॉली लाइन को भी ऐड कर देता हूँ और उसके बाद फिर मैं जाता हूँ, ये देखें 593 था, फिर मैं जाता हूँ सेलेक्ट ऑब्जेक्ट, अब एक बार फिर मैं इनको सेलेक्ट करता हूँ, इंटर, तो देखें अब यहाँ पे ये जो लेंथ है अपडेट हो गई है और यहाँ पे हमको जो है वो मैसेज भी आ रहा है कि 5 पॉली लाइंस, 5 पॉली लाइन जो है, देखें ये हमारे 4 offset थे, यानी 1 2 3 4, 4 ऑब्जेक्ट्स ये थे और एक ये, तो ये दोनों ऑब्जेक्ट मिला के प्लस ये हमारे जो 4 सर्कल थे उसकी Total length हमको यहाँ पे डिस्प्ले हो रही है। ये देखें ये टोटल लेंथ है, इसे हम यहाँ से कॉपी करके AutoCAD में पेस्ट कर सकते हैं। तो इसके लिए यहाँ से आपने ख्याल रखना है, जैसे देखें अगर मैं एक सिंपल लाइन लगा रहा हूँ, पॉली लाइन, ये जस्ट मैंने एक लाइन लगाई है। अगेन अगर मैं इस पे जाता हूँ, देखिए यहाँ से मैंने लाइन जो है वो उसको अनचेक किया हुआ है, मैं आर को भी चेक कर देता हूँ, सेलेक्ट ऑब्जेक्ट। अब अगर मैं यहाँ पे जाके क्लिक करता हूँ, देखिए सारे ऑब्जेक्ट सेलेक्ट हुए हैं, लाइन भी सेलेक्ट हो गई है। इंटर, देखिए डायमेंशन में कुछ फर्क नहीं हुआ, ये यही 2220.96 है। अब अगर मैं इसको भी चेक कर देता हूँ, बॉक्स में मैंने क्लिक कर दिया है, ओके। अब अगर मैं इनको सेलेक्ट करता हूँ, इंटर, देखिए अब हमारी डायमेंशन जो है वो अपडेट हो गई है। तो ड्राइंग में से आपके सिर्फ वही ऑब्जेक्ट्स रीड होंगे जो कि आपने यहाँ से क्लिक किए होंगे। तो ये था हमारा आज का वीडियो। ये तीनों Add Ins वीडियो के डिस्क्रिप्शन से आप डाउनलोड कर लीजिएगा। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए गुड बाय, सी यू.